साथ समंदर पार भी हिंदुस्तान की मिट्टी की महक और यादों से इंसान जुदा नहीं होता ऐसा ही देखने को मिला शुजालपूर में जहां सरकारी स्कूल में पढ़कर अमेरिका पहुँचे पूर्वचात्र ने 1000 डॉलर की सहयोग राशी भेजी वर्ष 1945 में पंजाब से सुजालपूर आए सुजान सिंग चावला वर्तमान में अमेरिका की मियामी सिटी के जाने माने ओडिटर हैं इन्होंने सुजालपूर के एक्सिलेंस स्कूल में पढ़कर हाई स्कूल की शिक्षा गरहन की आज 72 साल के बुजर्ग हो चुके सुजान सिंग चावला ने अपनी छिक्षा इस खली पर हॉल निर्मार के लिए 1000 डॉलर का चैक स्कूल के प्राचार के नाम भेजा सुजान सिंग जी से मुलाकात पूर उनने कहा कि मैं इस संस्था से अध्यन करके बाहर गया हूँ और इसी की कारण में इतना बड़ा आदमी बना हूँ तो मैं यहां के लिए कुछ खर्च करना चाहता हूँ मैंने उनको हाल बताया कि भाई साथ आप यह है इसकी मरमत करवा दीजिए ताकि हमारे कारिकम सांस्थातिक होते रहेंगे तो उनका जो भी इसमें रासी रहेगी वो सब मैं भेजूँगा वहां से और आप इसका एस्टिमेट हमें इमेल कर दीजिए मैंने इमेल भी किया और मुझे बड़ी खुसी हुई जैसे आज चेक का बताया कि चेक पराप्त हुआ है इसी प्रकार में और अपेक्षा करूँगा जो यहां पर अध्यान किया जिन जिन चात्रों ने और अच्छे पदों पे हैं और विडेसों में स्कूल को अपनी तरक्ती का एहम किरदार मानने वाले सुजान सिंग के भाई तिरलोक सिंग ने शास्किय स्कूल की प्रबंद समिती के प्रमुक शुजालपुर एस्डियम आजगुपता को है राशी सौपी है एस्डियम ने भी इस पहल को एक नई और सराहनी है पहल बताया ये एक फॉर्मर स्कूल के ऐलमनाई है हमारे उतकिष्ट के शुजान सिंग शाबरा और प्रिंस्पल साब राठोव साब ने स्कूल के कुछ कामों के लिए उसे रिक्वेस्ट किया था और एलमनाई होते हुए उनको ऐसा लगा कि अपनी जिस एडुकेशन संस्था से वो बिलॉंग करते हैं और जो अपना अपना डेडिकेशन रहा है इस संस्था के प्रती तो उन्होंने अपना प्यार और आशिरवाद इस संस्था को पतान किया है सुजान सिंग चावला अपने जमाने के हुनहार विध्यारतियों में गिने जाते थे इन्होंने स्कूल के साथ साथ गुर्दवारेवा इंदौर स्थित एक कॉलेज को भी सही होग भीजा है और यहां पर पढ़ते थे इसके बाद करीब चालिस पेतालिस साल से फारन चले गए है और वहां से इन्होंने यह धंदाशी इसकूल के लिए साथ स्कूल गुर्दवारे के लिए गुर्दवारे के लिए गुर्दवारे के लिए एक जार एक डालर उन्होंने बेजा है लोग पर दिखकर कितना ही आगे क्यों न बढ़ जाएं लेकिन बात तो तभी है जब वे अपनी मात्र भूमी के साथ साथ अपने गुरु धर्म को भी याद रखते हैं आशीश खन्ना भारत समाचार शुजालपूर प्रशाशन का धुलमुल रवया लोगों की जान का दुश्मन बना हुआ है और लोगों की समस्या जैसी की तैसी है दरसल नेवज नदी के किनारे बसे ग्राम रायपूर का पुल 20 से अधिक गाओं की आबादी को शहरी इलाके से जोड़ता है इस पुल के बारिश में दहने के बाद सवे विभागों ने इसके निर्मान या मरमत से हाथ खड़े कर लिये थे खबर के बाद इस मामले को विधायक जस्वंद सिंग हाडा ने मुख्यमंत्री शिवराज सिंग के सामने उठाया वही सांसा सज्जन सिंग वर्मा भी ग्रामीनों से मिलने रायपूर कि हमें जान जोटीम में आज से जोड़ चुप कर लोग मैं जो खुद देख रहा हूँ दाई थीर मरत से तो जबे यृशन मेनहीं पुर्ण है कल्यायक इन कटिव सरievous कराइए. इसके टेंडर में ने करा दिए उसकी कॉपी भी मिलाया हूँ तो अधिकारियों कल मैंने खुब डराया है समझाया है कि 20 बच्टेत गाउं के लोग एक्टेड हैं और इसका टेंडर शॉर्ट टेंडर नोटिस पर से निकाला जाए दहिज लोभियों की प्रतारना से तंगा कर एक महिला ने नियाई की उमीद में कोटवाली का दर्वाजा खटकटाया दरसल देवास पसिस्टेन के पास रहने वाला आशिक पेशेश है व्यापारी है जिसके चलते महिला अपने माय के वापस आ गई थी लेकिन अपने पती आशिक के द्वारा दोबारा बुलाने पर वहाँ माय के से सरसुराल अपने भाई के साथ गई